नमस्कार विद्यार्थियों, एक बार फिर से education news only YouTube channel के माध्यम से आपका स्वागत है। दोस्तों 20 सितंबर 2024 के अपडेट के अनुसार हम haryana police 2024 के बारे में बात कर रहे हैं। इस टॉपिक के अंदर हम कट ऑफ और रिजल्ट को कवर कर रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे पहले से ही हमारे चैनल को ज्वाइन और सब्सक्राइब कर चुके हैं, क्योंकि उन्हें ये पता है haryana police के रिलेटेड जो भी अपडेट्स होती है, ज़रूरी होती है, वो हम यहाँ पर सबसे पहले उन तक पहुँचाते हैं। और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, ताकि अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर रिजल्ट और पेपर के लेवल को लेकर, सेफ स्कोर को लेकर पूरी एनालिसिस होने वाली है। सबसे बड़ी अपडेट है, सबसे पहले इलेक्शन के अंदर दोस्तों यहाँ पर जो है बहुत सारे बच्चे यकीन नहीं करते हैं कि रिजल्ट जारी हो जाए, लेकिन दोस्तों इससे पहले भी ऐसा हो चुका है। इलेक्शन के अंदर रिजल्ट आए हैं, चुनाव आयोग रिजल्ट को परमिशन दे सकता है, लेकिन ज्वाइनिंग की प्रक्रिया को परमिशन नहीं दे सकता है। अब ये टॉपिक पूरे राजनीति से जुड़े हुए हैं। वोट लेने के चक्कर में स्टेटमेंट पास हो रहे हैं कि शपथ बाद में ली जाएगी, पहले आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी, आपका रिजल्ट आप तक पहुंचाया जाएगा। ऐसा दोस्तों नहीं हो सकता है। चुनाव आयोग कभी भी इस प्रोसेस को परमिशन नहीं दे सकता। रिजल्ट ऑनलाइन होते हैं क्योंकि एग्जाम पहले ही हो चुकी है। तो यहाँ पर जो मिली हुई ताज़ा अपडेट है 20 सितंबर के अनुसार, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की दो लाइनों में the H S S C Haryana police written exam का जो रिजल्ट है वो एक्सपेक्टेड 25 सितंबर 2024, 25 सितंबर को यहाँ पर ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस दिन आपका रिजल्ट जारी हो जाए। हालांकि बहुत सारे बच्चे सेटिस्फाइड नहीं होंगे इस न्यूज़ से, क्योंकि वो यूट्यूब पे आ रहे हैं और यूट्यूब पे आपको पता है कि एक्सपेक्टेड जानकारी मिल सकती है, 100% आपको राइट चीज़ें नहीं मिल सकती। दूसरी मैं बात करूँ यहाँ पर एनालिसिस को लेकर, तो पेपर के लेवल को लेकर एनालिसिस हुई, 19% हाईएस्ट वोट में पता लगा पेपर का लेवल मीडियम था। जब पेपर का लेवल मीडियम बच्चे बता रहे हैं तो कट ऑफ भी उनकी मीडियम ही होनी चाहिए, ज़्यादा हाई नहीं जा सकती। दूसरा पोल ऑफ क्वेश्चन राइट की बात करें तो 19% बच्चों ने यहाँ पर भी हाईएस्ट वोट डाल के ये बताया कि ज़्यादातर बच्चों का स्कोर 60 और 65 के बीच में ही घूम रहा है। तो यहाँ से जो हमको एक कंक्लूजन निकलता है वो यही निकलता है कि 65 और 70 की रेंज में अगर आप आ रहे हैं या 60 और 65 या 70 की रेंज में आप आ रहे हैं तो आप बिल्कुल इस वैकेंसी के लिए सेफ हैं। आप अं-, अपने अंदर ऐसा कोई भी डाउट नहीं रखें कि आपका सिलेक्शन नहीं हो, और जिनको रिजर्वेशन है वो बिल्कुल 60 और 65 के बीच में जो है सेफ है। कट ऑफ के लिए दोस्तों हमने number of exam takers, difficulty level of exam, number of vacancies, category, candidates के परफॉर्मेंस को यहाँ पर टारगेट किया है। इन सबको बेस बना के ही हमने यहाँ पर कट ऑफ डिसाइड किया है। तो ये मेल और फीमेल की कट ऑफ है दोस्तों, एक मेल की कट ऑफ है, एक फीमेल की कट ऑफ है। नेक्स्ट अपडेट के लिए प्लीज़ आप चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करें। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।